अस्सलाम this is Sheikh Wahab Iftikhar. आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं आपके लिए नई से नई टेक वीडियोस लेके आता हूँ। सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो बात करते हैं आज पी एस फाइव की। बहुत खेल ली हम लोगों ने P S four, P S four Pro. हमने अब फाइनली सो, sony ने लॉन्च कर दी है प्लेस्टेशन फाइव। यहाँ इसके अंदर दो अलग अलग वर्जन हो, होने वाले हैं, जो जिनमें से एक स्टैंडर्ड वर्जन है और एक डिजिटल वर्जन है। जो स्टैंडर्ड वर्जन है वो blue four K Blu ray player drive में आएगा और जो कि आपका डिजिटल एडिशन है वो एक स्मॉलर वर्जन होगा पी एस फाइव का और उसमें ये four K Blu ray U H D support नहीं होगी। यहाँ पर साथ दिया गया है डुअल सेंस कंट्रोलर, जो कि एक, एक मेजर अपग्रेड है पी एस फोर के डुअल शॉक कंट्रोलर पे, और इसमें अडेप्टिव ट्रिगर्स लगाए गए हैं और ये सारी इंप्रूवमेंट्स आपको देखने को मिलेंगी पी एस फाइव के कंट्रोलर में। बात करते हैं जहाँ तक स्पेसिफिकेशन की, brand new Sony P S five में लगाया है eight core A M D Zen two C P U based और इसमें साथ custom A M D R D R A two का जी पी यू है, जिसकी टोटल पावर हमें मिल जाएगी ten point twenty eight teraflops की। यहाँ पे जो एस एस डी सोल्यूशन लगाया गया है वो भी काफ़ी बेहतरीन है, जहाँ टोटल कैपेसिटी है वो eight twenty five G B की है और परफॉर्मेंस मिलने वाली है हमें five point five G B per second की। तो मतलब भाइयों काफ़ी मज़ा आने वाला है पी एस फाइव खेलने का। तो जहाँ बात करते हैं डिज़ाइन की, एकदम ब्रांड न्यू डिज़ाइन है ब्लैक एंड वाइट कॉम्बिनेशन में, जो कि एक काफ़ी फ्यूचरिस्टिक फील दे रहा है। आप इसको दोनों स्टाइल्स में रख सकते हैं, एक टावर स्टाइल में भी रख सकते हैं और इसके साथ एक स्टैंड आता है जिससे आप हॉरिजॉन्टली भी इसको रख सकते हैं। और यहाँ जो सबसे ज़्यादा चीज़ एक्साइटेड कर रही है वो इसकी गेम्स और गेम्स के टाइटल्स हैं जो कि रिलीज़ किए जाएंगे इसकी रिलीज़ के साथ ही। वो लॉन्च का भी हमें नहीं पता क्योंकि इस साल के एंड पे ये कहीं क्रिसमस के पास जाके लॉन्च होने वाली है और इसी के साथ साथ एक बहुत बड़ा गेमिंग का कैटलॉग भी रिलीज़ होगा जो कि लेटेस्ट हार्डवेयर को यूज़ करते हुए काफ़ी रियलिस्टिक किस्म की गेमिंग हमें प्रोवाइड करने वाला है। जहां बात करें ब्लैक एंड वाइट कॉम्बिनेशन की, तो उसी के साथ कॉम्बिनेशन में इसकी कुछ एसेसरीज़ भी आने वाली हैं, जिनमें एक कंट्रोलर है और चा, उनको चार्ज करने के लिए सात चार्जिंग स्टेशंस मौजूद हैं, साथ में थ्री डी ऑडियो के साथ आने वाले हेडफोन्स मौजूद हैं। इसके अलावा एच डी camera है और एक मैजिक रिमोट शामिल है। एसेसरी लाइनअप सारी basic white and black theme में है, जो कि एक पी एस फाइव की ऑफिशियल थीम डिज़ाइन है, उसी में ये सब डिज़ाइन किया गया है। सामने की तरफ पी एस फाइव में मिल जाएगी आपको एक U S B type सी और एक U S B type A की पोर्ट। जहां तक बात करें प्राइस की, तो डिजिटल वर्जन जो है वो स्टैंडर्ड वर्जन से थोड़ा सा सस्ता होने वाला है और डिजिटल वर्जन की अगर प्राइस जो एक्सपेक्टेड है वो डिजिटल वर्जन की साढ़े साढ़े चार सौ से पाँच सौ डॉलर के दरमियान है और जो स्टैंडर्ड वर्जन है वो वो पाँच सौ डॉलर से साढ़े पाँच सौ के दरमियान है। तो ज़्यादा से ज़्यादा इनमें सौ डॉलर का फ़र्क होने वाला है।
मैं भाई इतनी गेमिंग नहीं करता, लेकिन ये इसको देखने के बाद बाद मेरा यही दिल कर रहा है कि मैं ज़रूर इसको बाय करूं, और क्योंकि इस गे, इनकी गेम्स के ग्राफिक्स बहुत कमाल लग रहे हैं, जो देखने में मुझे बहुत ज़बरदस्त और फ्यूचरिस्टिक लग रहे हैं। कैसी की वीडियो लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पी एस फाइव का डिज़ाइन कैसा लगा और क्या ये गेमिंग पीसीज़ का मुकाबला कर पाएगी, ज़रूर बताएं। और ये भी बताइएगा कि कौन पी एस फाइव आने के बाद पी एस फोर के सस्ते होने का वेट कर रहा है ताकि वो वो बाय कर सकें। वीडियो के लिए वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मज़ीद किस्म की वीडियोज़ देखने के लिए मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। इंशाअल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।